हेलो दोस्तों, कैसे हो आप? दोस्तों आज आपको हम बताने वाले pf से संबंधित बहुत बड़ी जानकारी। दोस्तों अगर आप इस समय ग्रीवेंस पोर्टल पर जाकर कंप्लेंट दर्ज करते हो pf से संबंधित किसी भी प्रकार की, या आप अपना क्लेम से संबंधित कि आपका क्लेम अभी तक सेटल्ड क्यों नहीं हुआ है, एडवांस का हो या इलनेस का हो या फुल एंड फाइनल का हो, या आपने कोई pf ट्रांसफर किया हो उसका अभी तक क्यों सेटल्ड नहीं हुआ है, तो ये सब कुछ आप अब एक नए तरीके से कर, कर पाओगे, क्योंकि इसमें एक दो नए ऑप्शन आए हैं जिसमें आपको claim id सिलेक्ट करनी होती है यस, और अगर आपको ने आपने claim id कोविड नाइन्टीन से किया हो तो आपको यस, और अदर से किया हो तो नो ऑप्शन का सेलेक्ट करना होता है। तो ये सब कुछ पॉइंट एक एक बारीकी से आपको बताऊंगा किस प्रकार से अब आप नए क्रम से ग्रीवेंस पोर्टल पर कंप्लेंट दर्ज कर पाओगे, और आप यूनिवर्सल करते हो तो आप अदर केवाईसी की कैसे कंप्लेंट कर पाओगे, या आपका कोई केवाईसी में नया बदलाव के लिए कंप्लेंट दर्ज कर रहे हो या किसी भी अदर संबंधित कोई कंप्लेंट दर्ज करते हो तो एक नए क्रम में आपकी दर्ज की जाएगी। वो सब कुछ आपको एक एक स्टेप बताऊंगा इस वीडियो में, तो आपको कुछ नहीं करना, बस वीडियो के अंदर तक पूरा बने रहना है, वीडियो स्किप ना करिए, तभी आपको पूरा प्रोसेस समझ में आएगा।
दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरा चैनल सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन प्रेस करें ताकि हर जानकारी वाला वीडियो सबसे पहले आपके पास पहुंच सके।
ग्रीवेंस पोर्टल के लिए आपको सबसे पहले epfo को टाइप कर देना है। epfo आपको डायरेक्ट epfo को टाइप कर देना है, गूगल या का इस्तेमाल आप कर सकते हो, उस पर सर्च कर देना है। जो फर्स्ट ऑप्शन आपको यहाँ दिखेगा एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड ऑर्गेनाइजेशन, ये फर्स्ट जो साइट आ रही है इस पर ही आपको क्लिक कर देना है। इस पर जैसे ही आप क्लिक करोगे तो ये कुछ इस प्रकार से आपके सामने ओपन हो जाती है। जैसे ये आपके सामने कुछ इस प्रकार से ओपन होती है तो आपको ये बैनर से हटा देना है, क्रॉस का एक निशान आता है उससे, और जस्ट आपको मैं जूम करके यहाँ दिखा देता हूँ, आपको यहाँ पर दिखेगी, यहाँ पर ये आपको यहाँ नजर आ रहा होगा ग्रीवेंस। तो मैं कोशिश करता हूँ आपको इस ग्रीवेंस को दिखाने की, यहाँ पर आपको नजर आ रहा होगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। ग्रीवेंस पर जैसे ही आप क्लिक करते हो तो कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आ जाता है। तो अब आपको यहाँ से कोने में आपको दिख रहा होगा इंग्लिश एंड हिंदी, तो आपको जो भी आपकी लैंग्वेज है उससे आपको सेलेक्ट कर लेना। तो मैं इंग्लिश से आपको यह करके दिखा रहा हूँ। आपको यहाँ पर मैं आपको कोशिश करता हूँ ये पूरा परफॉर्मेंस दिखाने की। आपको यहाँ दिख रहा होगा एक थ्री लाइन सी आ रही है, मैं कोशिश करता हूँ तीर के निशान से वह दिखाने की। आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करते हो तो आपके सामने कुछ इस प्रकार के ऑप्शन आते हैं और यहाँ पर ये देख सकते हो यहाँ कुछ इस प्रकार से आ गया है। तो यहाँ पर हम रजिस्टर्ड ग्रीवेंस पर जाएंगे, तो इससे हमको रजिस्टर्ड ग्रीवेंस करना है। तो यहाँ पर मैं क्लिक करके आपको दिखा देता हूँ। जैसे ही मैंने यहाँ पर क्लिक किया है तो आप यहाँ देख सकते हो यहाँ पर कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आ गया है। तो मैं आपको इसको थोड़ा इधर कुछ इस प्रकार से करके दिखाता हूँ। तो आपको यहाँ ऑप्शन दिख रहे होंगे PF member, EPS pensioner, employer और अदर। तो चार ऑप्शन यहाँ पर आ रहे हैं। तो आपको मैं कोशिश करता हूँ इसको समझाने की। आप जिस प्रकार से ग्रीवेंस डालना चाहते हो उस हिसाब से डाल सकते हो। आप pf मेंबर हो तो pf वाला डाल सकते हो। अगर आप पेंशनर से संबंधित कोई ग्रीवेंस डालना चाहते हो तो पेंशन से संबंधित, और अगर आप एम्प्लॉयर हो, आप एक नियोक्ता हो तो आप उसके अनुसार डाल सकते हो। या फिर कोई आप अदर हो, आपके पास यूएनए नहीं है और pf नंबर भी नहीं है, तब भी आप अपना कंप्लेंट डालना चाहते हो तो आप तब भी डाल सकते हो। तो अदर्स ऑप्शन को आप चयन कर सकते हो। तो यहाँ से मैं pf मेंबर्स हूँ तो pf मेंबर से आपको करके दिखाता हूँ।
तो आपको यहाँ पर दिख रहा होगा pf मेंबर्स, तो इस pf मेंबर्स के चौकोर सा जो गोल सा ये इधर आ रहा है, इस पर क्लिक आपको कर देना है। पहले क्या होता था, डायरेक्ट आपकी कंप्लेंट का ऑप्शन खुलता था, लेकिन अब यहाँ पर एक नया अपडेट आया है, उस अपडेट को बता रहा हूं मैं आपको, सही तरीके से आपको समझना है। अब यहाँ पर ये बोल रहा है, अब एक ऑप्शन आ रहा है, आप देख सकते हो यहाँ पर एक नया ऑप्शन दिया गया है। इस ऑप्शन के माध्यम से मैं आपको ये समझाऊंगा। और यहाँ पर ये दिया गया है कि आपने कोई क्लेम कर रखा है, कोई क्लेम कर रखा है तो आप यहाँ से claim id का चयन कर सकते हो, और अगर नहीं कर रखा है तो नो ऑप्शन का चयन कर सकते हो। तो मैं आपको बता देता हूँ, ज़्यादातर हम जब ग्रीवेंस पर कंप्लेंट डालते हैं तो ग्रीवेंस पोर्टल पर हम जैसे हमने कोई हमारा जैसे pf भर रखा है, pf का फॉर्म भर रखा है विड्रॉल के लिए, और वह अभी तक सेटल्ड नहीं हुआ है, चाहे वह कोविड नाइन्टीन से संबंधित भरा हो हमने ऑप्शन का चयन करके जो पेंडेमिक पारा के तहत किया भरा जाता है, या फिर हमने कोई एडवांस का भर रखा हो, या अपन हमने इलनेस ऑप्शन का कोई भी हमारा हो, फुल एंड फाइनल का हो या टेन सी का हो, तो उससे संबंधित अगर आपके पास कोई claim id है तो आपको येस ऑप्शन का चयन करना है। तो हमने एक क्लेम कर रखा है तो उससे आपको समझा देता हूँ। तो मैं claim id का चयन करूंगा, वो claim id हम कहाँ से लेंगे ये भी मैं आपको बताऊंगा। तो यहाँ से येस ऑप्शन पे मैं आपको क्लिक करके दिखाता हूँ पहले। तो हमको ये इसकी जांच करनी है कि हमने क्लेम कर रखा है वो अभी तक सेटल्ड क्यों नहीं हुआ है, तो उसका हमको ग्रीवेंस डालना है। तो येस ऑप्शन पर क्लिक कर देता हूँ। अब आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आ गया है। तो अब मैं आपको बता देता हूँ। अब आप कहोगे कि हमारे पास तो क्लेम नंबर तो है ही नहीं, तो क्लेम नंबर हम कहाँ से लेंगे। आपको डेट तो यहाँ पहले से ही शो दिखाएगा यहाँ पर, लेकिन हमने कब क्लेम किया था, कोई आईडी हमको चुनना है, तो ये आईडी चुनने के लिए हम कहाँ से लेंगे, तो मैं आपको बताता हूँ ये आपको कैसे लेनी है, तो आपको मैं समझा देता हूँ। उसके लिए आपको यहाँ पर दिख रहा होगा एक ऑप्शन आ रहा होगा आपको यहाँ पर जो EPF passbook claim status, तो आपको इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ से आप अपना पता कर सकते हो जो आपकी claim id होती है। ऑप्शन पे जैसे ही आप क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा। तो अब आपको यहाँ पर अपना यूनिवर्सल अकाउंट नंबर जो होता है वह आप यहाँ पर डाल देना है, और यहाँ पर पासवर्ड पासवर्ड डाल देना है। कैप्चा जो नजर आ रहा है इस कैप्चा को यहाँ पर डाल देना है। प्लस है तो प्लस, माइनस है तो माइनस। उसके बाद में आपको लॉगिन कर देना है। तो मैं यहाँ पर सब कुछ डाल के लॉगिन हो जाता हूँ। जब आप वहाँ पर लॉगिन हो जाओगे तो उसके बाद में आप यहाँ पर दिखेगा, मैंने थोड़ा स्क्रॉल कर दिया है ऊपर की तरफ क्योंकि नाम इसमें दिखाई ना दे। तो आपको यहाँ दिख रहा होगा सेलेक्ट मेंबर आईडी, तो आपको यहाँ पर ऑप्शन दिखता है, यहाँ पर आपको क्लिक करना है और यहाँ से मेंबर आईडी आपको कर लेनी है जिससे आपने क्लेम किया है। तो मैं यहाँ से एक आईडी का सेलेक्ट कर लेता हूँ, आपको यहाँ पर दिख रहा होगा, इसमें से एक आईडी का मैं यहाँ पे सेलेक्ट कर लेता हूँ। आपको ये या तो कॉपी कर लेना है, कॉपी करके पेस्ट उधर कर देना है, या फिर आप इसको लिख के भी डायरेक्ट डाल सकते हो।
और अब आपको यहाँ पर दिख रहा होगा ये कुछ इस प्रकार से आपकी आईडी यहाँ पर पेस्ट कर देनी है और यहाँ पर डेट भी आपको डाल देना जिस डेट को आपने वह किया था। तो मैं आज आज की डेट से इसको करके दिखा रहा हूँ। यहाँ पर मैं आपको कोविड से क्लेम किया था तो उस कोविड वाले ऑप्शन पर यस करूंगा। अगर हमने कोविड वाले ऑप्शन से नहीं किया तो यस नो करूंगा। तो मैंने कोविड वाले से यहाँ पर किया था तो इस कोविड वाले पर यस करके आपको दिखा देता हूँ। यस ऑप्शन डालने के बाद में आपको यहाँ पर दिखा हुआ एक सबमिट का ऑप्शन आ रहा है, तो इस सबमिट पर मैं आपको क्लिक करके दिखा रहा हूँ। तो आपको मैं बता देता हूँ, ये कोविड वाले क्लेम का दिखा रहा हूँ जो हमने आउट ऑफ पैंडेमिक क्लेम के संबंधित भरा है, तो उसका मैं आपको दिखा रहा हूँ। तो यस पे क्लिक करूंगा और सबमिट पर क्लिक कर देता हूँ। और आप यहाँ देख सकते हो एक मैसेज आया है कि आप grievance related to COVID nineteen advance can not submitted within four days. मतलब कि ये बोल रहा है कि आपने अगर जो क्लेम किया है कोविड नाइन्टीन पारा से संबंधित आपने जो क्लेम किया है, आपको पता होगा पेंडेमिक क्लेम होता है पारा, उसके संबंधित आपने जो किया है उसके लिए आपको चार दिन तक आपको इंतजार करना है। अगर आपके क्लेम करने के बाद चार दिन हो जाते हैं, उन चार दिन होने के बाद में आपको ग्रीवेंस रजिस्टर्ड करना है। कोविड नाइन्टीन का जो ऑप्शन आपने संबंधित भरा है pf विड्रॉल के लिए, तो आपको जब चार दिन चला जाता है उसके बाद आपको कंप्लेंट डालना है। तो चार दिन तक आपको इंतजार करना है। तो आपको ये क्लियर हो चुका होगा। तो मैं ये पॉइंट से आपको एकदम क्लियर कर चुका हूँ, ये वाला पॉइंट आपको एकदम क्लियर हो चुका होगा, तो आपको समझ में भी आ गया होगा। ये मैं आपको कोविड वाले ऑप्शन का समझा चुका हूं। अब आपको मैं यहां से समझाने की कोशिश करता हूं। अगर हमने कोविड वाले क्लेम नहीं किया है, आउट ऑफ पेंडेमिक क्लेम नहीं किया है पारे के तहत, तो आपको यहाँ पर नो ऑप्शन करना है। मतलब कि हमने अगर इनलेस ऑप्शन से क्लेम किया है या एडवांस का कोई मतलब निकालने की कोशिश की है, हमने एडवांस में इनलेस का हुआ या किसी भी पारे से निकालने की कोशिश की है, आपको समझ में आ रहा होगा, तो आपको नो ऑप्शन का क्लेम कर, नो ऑप्शन पर क्लिक करना है। और आपने या फिर अपने फुल एंड फाइनल pf का किया हो या आपने पेंशन का पैसा निकालने के लिए क्लेम डाला हो, उसका ग्रीवेंस आप डाल रहे हो, तो आपको यहाँ समझ में आ गया होगा यस ओनली कोविड नाइन्टीन के लिए और नो आपका अदर के लिए। तो यहाँ तक क्लियर हो चुका होगा। तो नो पे मैं आपको क्लिक करके इस सबमिट पर क्लिक करके आपको दिखाऊंगा जब इसका क्या रिजल्ट आता है। यहाँ पर हमने नो ऑप्शन का चयन कर लिया और डेट भी मैं इसी में डाल चुका हूँ। और आपको नो वाले ऑप्शन पर यहाँ पर क्लेम के आपको दिख रहा होगा, क्योंकि हमने यहाँ पर एडवांस का निकालने के लिए किया है, लेकिन इलनेस ऑप्शन से निकालने के किया है। तो अब मैं आपको यहाँ पर सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करके दिखा देता हूँ। और आप यहाँ देख सकते हो यहाँ पर लिखा आ गया है grievance can not be submitted within seven days. मतलब इसका मतलब ये बोल रहा है कि आप ग्रीवेंस तब डाल सकते हो जब आपका किसी जो आपने क्लेम किया है, आपने कोई क्लेम ट्रांसफर के लिए डाला हो, या आपने एडवांस का पारे से निकालने की कोशिश को इनलेस ऑप्शन का चयन किया हो, या आपने उन्नीस का पारे से निकाला हो, या फुल एंड फाइनल का निकाला हो, या पेंशन का पैसा निकालने के लिए आपने ग्रीवेंस रजिस्टर्ड किया है तो आपको सात दिन तक मतलब कि आपको वेट करना है। जब आपने क्लेम किया है तो उसको सात दिन तक आपको रुकना है। सात दिन जब हो जाते हैं तो उसके बाद में आपको क्लेम क्या ग्रीवेंस डालना है। तो आपको यहाँ तक समझ में आ गया होगा। तो उसके बाद आपको सेवन डे हो जाता है, उसके बाद आप क्लेम डाल सकते हो, ग्रीवेंस कर सकते हो। तो आपको ग्रीवेंस रजिस्टर्ड कर सकते हो। यहाँ तक आपको क्लियर हो चुका होगा। अब आपको डायरेक्ट से मैं आपको करके दिखाता हूँ। अब मैं आपको यहाँ से करके दिखा रहा हूँ pf वाले ऑप्शन यहाँ पर क्लिक करता हूँ, pf मेंबर्स वाले पर। तो यहाँ पर जैसे ही मैं क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर लोडिंग लेता है और कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आ जाता है, आप देख सकते हो। तो यहाँ पर बोल रहा है do you have claim ID, yes आपने कोई क्लेम कर रखा है ट्रांसफर से संबंधित हो या pf निकालने से संबंधित हो या किसी से भी संबंधित हो तो यस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होता है। लेकिन हमने कोई क्लेम नहीं कर रखा तो हम क्या करेंगे, नो ऑप्शन का चयन करेंगे। तो हम यहाँ पर नो का ऑप्शन पर आपको करके दिखा देता हूँ। तो नो ऑप्शन आपको दिख रहा होगा, तो वाले ऑप्शन का चयन करूंगा। जब मैंने यस वाले पर दिखाया था आपको, अब नो वाले ऑप्शन से करके आपको दिखा देता हूँ। तो नो पर मैंने यहाँ पर क्लिक कर दिया है, आप यहाँ देख सकते हो। और आप, आप यहाँ देख सकते हो, मैं कोशिश कर रहा हूँ आपको यहाँ से दिखाने की। यहाँ पर आपका जैसे इस प्रकार का इंफॉर्मेशन आ जाता है इंटरफेस, तो आपको यहाँ पर यूनिवर्सल अकाउंट नंबर आपको डाल देना है। नो ऑप्शन का जब आप चयन करते हो तब आएगा ये वाला ऑप्शन, और आपको यहाँ पर सिक्योरिटी कोड डाल देना है। उसके बाद में आपको समझ में आ गया होगा ये वाला कैप्चा होता है, इसको सिक्योरिटी कोड बोलते हैं, इसको डाल देना है। और उसके बाद में आपको यहाँ पर गेट आपको डिटेल्स वाले ऑप्शन पर आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। ये ग्रीवेंस आप मतलब किसी भी सब्जेक्ट से संबंधित कर सकते हो, आप लिखने के हुआ, कोई टाइपिंग करने का हुआ, जैसे कि आपका जो भी एडिटिंग लिखना चाहते हो कि अभी हमारा की pf क्लेम का या भी ये प्रॉब्लम आ रहा है या हमारा केवाईसी नहीं हो रहा है या अदर कोई भी आप epfo से शिकायत करना चाहते हुए आप कर सकते हो। आपको ये चयन करके अगर आप एक pf मेंबर हो तब उससे संबंधित कोई भी आपके जो pf के अंदर दिक्कत आ रही है उसकी आप शिकायत कर सकते हो। लेकिन अगर आपने कोई क्लेम कर रखा है तो मैं उसका आपको ऑलरेडी बता सक बता चुका हूँ। तो आपको यहाँ तक समझ में आ गया होगा। गेट स्टार्ट पर क्लिक करके आप अपना क्लेम आप अपना ग्रीवेंस डाल सकते हो। तो आशा करता हूँ दोस्तों जो ये नए ऑप्शन आए थे यस और नो का claim id का सेलेक्ट करने का, ये एक नया अपडेट आया था जिसको मुझे आपको देना जरूरी था, आपको इससे अवगत कराना जरूरी था। तो दोस्तों आशा करता हूँ ये वीडियो आपको समझ में भी आया होगा और पसंद भी आया होगा। तो दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से आप सीख चुके होंगे किस प्रकार से आप भी अपना अब ग्रीवेंस जो डालोगे तो आपको यहाँ पर किस इस प्रकार से ऑप्शन नजर आएंगे यस और नो का, तो उसके बाद आप अपना ग्रीवेंस डाल सकते हो। तो दोस्तों आशा करता हूँ ये वीडियो आपको समझ में भी आया होगा और पसंद भी आया होगा। तो दोस्तों कैसा लगा मेरा वीडियो? अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आया तो लाइक करें, आगे शेयर करें और pf से संबंधित हर जानकारी पाने के लिए मेरा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।